नमस्कार भारत लाइद देख रहे हैं आप लालू प्रसाद यादो और नितीश कुमार दिल्ली जाएंगे सोनिया गांधी से मुलाकात होगी इस मुलाकात में सब कुछ साफ होगा ती देश के प्रधार मंत्री को लेकर जो इतनी जादा चर्चा हो रही है तो आखिर विपक् पहले ही राष्टिय जनता दल ने नितीश को पिएम गोसित कर दिया है दरसले राजत के परदेश सद्यक से जगदान सिंग का बयान निकल कर सामने आया है जगदान सिंग ने नितीश कुमार को प्रधान मंत्री बता दिया है और कहा है कि लालू जी जिसको चाहते हैं उसको परदान मंतरी बना देते हैं तो इस बार बारी बिहार के मुखक मंतरी नितीज कुमार की है तो अब नितीज कुमार को परदान मंतरी बना देंगे वही अब बात की जाए दिल्ली लालू से मुलाकात के बाद नितीज कुमार गय थे एक दरजन नेताओं से उनकी मुलाकात हुई थी इस मुलाकात में काफी हद तक नितीश कुमार के लिए राहत भरी ख़बर मिली लेकिन वह अगर बात करें तो लालुक परसाद यादो के गैर मौजूदगी में नितीश कुमार और कॉंग्रेस के नेताओं से सही तरीके से बाचित नहीं हो पाई ख़बर तो यह भी है कि काफी लंबा इंताजार के बाद नितीश कुमार से राहूल गांदी ने मुलाकात की थी तो अब नितीश कुमार चाहते हैं कि लालू को साथ लेकर जाएं तो ख़बर यह है कि तेज़सुई यादो भी पटना आचुके हैं तेजसुई यादो सब कु दिल्ली जाएंगे और दिल्ली में सब कुछ तय हो जाएगा जगदा अंसिंग के अंसार लालू प्रसाद यादो जिस तरीके की राजनीत करते हैं तो नितीश कुमार के लिए कहीं ने कहीं उन्होंने जो रोड मैप बनाया है वो काफी सफल होगा जगदा अंसिंग ने इस ब है और नितीश कुमार के नेत्रित में जिस तरीके से भारतिय अंतर पार्टी ने बिहार में अपने आपको फैलाया है नितीश को कमजोर किया है तो इस बर भी जद्यू को लोगों को अब ध्यान देना होगा जगदा अंसिंग याई नहीं रुके उन्होंने नितीश कुमार को और परदान मंतरी मोधी वाले समाजिक नयाय और समाजवादी नेता बताये जाने को लेकर भी जिक्र किया है कि नितीश दी समाजवादी नेता है लेकि लालू परसाद यादो भी समाजवादी नेता है अब जब समाजवादी नेताओं का दिल्ली में जुटान होगा तो जस्वी यादो बिहार सरकार में अभी मंत्री है एक डिप्टी सीएम है लेकिन सीएम का जो सपना है उसे पूरा करने के लिए नितीश को दिल्ली भेजना होगा तो ऐसे में लालू यादो नितीश को लेकर दिल्ली जा रहे हैं और सोनिया गांधी से मुलकात की बादचीत है और तारीख भी तै हो चुकी है लेकिन अभी एलान नहीं किया गया है देखना है होगा कि आने वाले दिनों में यानि दसारा के आसपास बिहार से एक बड़ा जो है कुन बाद दिल्ली जाएगा और वही मुलकात होगी और उसके बाद एलान किया जा सकता है कि विपक्षी जालों के तरफ से कौन प्रधानमंत्री के उमिद्वार होंगे। डावल जीरो धन्ने बाद